नमस्कार, समाचार इंडिया में आपका स्वागत है। मैं हूं भारत कोठियाल। बात पछवादून की करते हैं, जहां विकासनगर तहसील के अंतर्गत चंद किलोमीटर की दूरी पर रुद्रपुर गांव में एक महीने से लगातार दिन रात JCB मशीनें चलाई जा रही हैं और हैरानी की बात यह है कि ये सब बिना अनुमति के हो रहा है। आपको बता दें कि रुद्रपुर गांव में गुना खाले से लगती हुई सड़क के एक और लगभग 100 बीघा जमीन है, जिस पर समतलीकरण के नाम पर दो JCB मशीन लगाकर जमीन के लगभग चार फीट से अधिक खुदाई की जा रही है। इसके साथ ही खुदाई से निकाली गई खनन सामग्री को ढोने के लिए कई ट्रैक्टर ट्रॉलियों का इस्तेमाल भी किया जा रहा है। जब वहां पर मौजूद सन्नी नाम व्यक्ति से जानकारी लेनी चाहिए तो उनके पास जमीन समतलीकरण के लिए JCB मशीन चलाने की कोई अनुमति ही नहीं थी, लेकिन फिर भी इन भूमाफियाओं के हौसले इतने बुलंद हैं कि बिना प्रशासन की अनुमति के JCB मशीनें चलाकर जमीन में एक महीने से लगातार खुदाई की जा रही है और शासन प्रशासन में बैठे अधिकारियों को इसकी भनक तक नहीं लग पाई है। सन्नी के द्वारा बताया गया कि जमीन के मालिक दिल्ली में रहते हैं और अनुमति के लिए अभी प्रार्थना पत्र दिया हुआ है, लेकिन अभी तक कोई मंजूरी नहीं मिल पाई है। सूत्रों की माने तो भूस्वामी के द्वारा कई बीघा भूमि गुना खाले की कब्जाई भी गई है। वहीं उप जिलाधिकारी विकासनगर का कहना है कि पूरे मामले की जांच की जाएगी। यदि जांच में पाया गया कि भूस्वामी द्वारा ऐसी कोई अनुमति तहसील प्रशासन के द्वारा नहीं ली गई है तो उस पर निश्चित तौर पर कार्रवाई की जाएगी।
कि तहसील से चंद किलोमीटर की दूरी पर रुद्रपुर गांव में एक सौ बीघा ज़मीन पर दो JCB मशीनें चलाकर, ट्रैक्टर चलाकर वहां पे खुदाई की जा रही है, तो उस बारे में थोड़ा सा आप क्या कहेंगे सर?
अभी आप बता रहे हैं, आपने वीडियो दिखाया है, आप ही के द्वारा ये अभी संदर्भ में कोई शिकायत प्राप्त नहीं हुई थी किसी की, आप ही के द्वारा ये समाचार इंडिया के पत्रकार के द्वारा भी मुझे वीडियो दिखाया गया है। ठीक है, इसका संज्ञान लेके मैंने निर्देशित किया है, लेखपाल जाके इसमें जांच करेंगे कि क्या विषय है क्या नहीं है।
अच्छा, ये भी सुनने में आ रहा है कि वहाँ पर जो ज़मीन में चार फीट गड्ढे खोद दिए गए हैं, वो नदी से लगती ज़मीन में, इससे अवैध खनन की शिकायत भी मिल रही है सर, इस बारे में?
आपने जैसे कि बताया कि ये बाउंड्री के अंदर इन, इनकी निजी भूमि में किया जा रहा है और बाउंड्री हुई है, तो इससे आप ही के स्टेटमेंट से ये पता लगता है कि कम से कम वो नदी तो नहीं है, किसी का निजी प्लॉट है, जैसा कि आपने बताया है। फिलहाल ये जांच का विषय है, जाके लेखपाल देखेंगे कि उसमें कहाँ है, क्या स्थिति है।
और सर यह भी सुनने में आ रहा है कि ये गोना खाले से लगती हुई ज़मीन है, इस भूमि पर सौ बीघा भूमि पर सर ये जो है सौ बीघा भूमि पर सर कब्जा किया।
मैंने आपको बता दिया कि इस संदर्भ में मैंने आपको पहले मैंने आपको पहले बता दिया कि इस संदर्भ में जब जाएंगे वहाँ जांच हो जाएगी, देखेंगे अगर नदी की भूमि होगी तो नियमानुसार नदी की भूमि खाली करवाएंगे।
ठीक है, धन्यवाद।
अब सवाल उठता है कि यदि इस भूमि के पास JCB मशीनें चलाकर खुदाई करने की कोई अनुमति नहीं है तो भूस्वामी किसकी शह पर इतने बड़े अवैध कार्यों को अंजाम दे रहा है। यदि बिना अनुमति के JCB मशीनें चलाकर एक महीने से लगातार चार फीट तक की खुदाई की जा रही है तो प्रशासन को इसकी भनक भी क्यों नहीं लग पाई।
यदि भूस्वामी के द्वारा जमीन समतलीकरण के लिए कोई अनुमति ली भी गई है तो क्या उसी के अनुरूप कार्य हो रहा है या नहीं, ये जांचने का विषय है। खैर, वजह चाहे जो भी हो, पछवादून में इन दिनों भूमाफियाओं के हौसले बुलंद हैं। बावजूद इसके कि उप जिलाधिकारी विकासनगर के द्वारा कोर्ट के आदेशानुसार सरकारी भूमियों को लगातार कब्जा मुक्त कराया जा रहा है और उप जिलाधिकारी विकासनगर की कोशिश है कि विकासनगर तहसील क्षेत्र की जितनी भी सरकारी भूमि कब्जाधारियों के कब्जे में है उसको कब्जा मुक्त कराकर एक भूमि बैंक बनाया जाए। राजिक खान, समाचार इंडिया। इस रिपोर्ट में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप जुड़े रहें समाचार इंडिया के साथ, खबर से लेकर असर तक। नमस्कार।